This news is co-sponsored by Moti Mahal Deluxe, 100 years of brilliance, and Ashi, the fashion studio.
Solan के पीडब्ल्यूडी रेस्ट हाउस में प्रदेश व्यापार मंडल की सोलन जिला की बैठक का आयोजन किया गया, जिसकी अध्यक्षता प्रदेश अध्यक्ष सुमेश शर्मा ने की। बैठक में व्यापारियों के हितों के बारे में विस्तार से चर्चा की गई। वहीं प्रदेश सरकार से व्यापारियों को आ रही समस्याओं के बारे में अवगत करवाने के लिए रणनीति तैयार की गई।
आज हमारी एक सोलन जिला की एक बैठक हुई। इस महत्वपूर्ण बैठक में हमने ये निर्णय लिया है कि जो छोटे छोटे से जो व्यापार मंडल हैं उनको भी एक himachal pradesh व्यापार मंडल के साथ सभी को जोड़ा जाए और जिला के जितनी कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं हर कॉन्स्टिट्यूएंसीज में प्रभारी बनाए जाएं। उन बात को लेकर के हमारी अभी नीचे चर्चा चल रही थी। हमारी सरकार से जो हमारी जो मेन मांगे रही हैं उन मांगों को लेकर के मैं आम जनता को या आप सभी को जो अवगत करवाना चाहता हूं कि सामूहिक बीमा योजना के तहत सभी व्यापारियों को का बीमा किया जाए। दूसरा, व्यापारी कल्याण कोष की स्थापना की जानी चाहिए। जो टैक्स हम लोगों द्वारा इकट्ठा करके सरकार के खाते में जमा करवाया जाता है उसका 2% शेयर जो है वो व्यापारी कल्याण कोष में जमा किया जाए। नंबर 3 पे व्यापारी कल्याण मंत्रालय की स्थापना की जाए <clears throat> ताकि जितने भी प्रदेश के व्यापारी हैं उनको उनके के सर्वहितकारी के लिए, उनके हित के लिए ऐसी योजना बनाई जाए, व्यापारिक नीति बनाई जाए और व्यापारियों के लिए पेंशन का प्रावधान भी किया जाए। नहीं, हम ये तो अभी क्लियर हो जाएगा ना जी, हमने अभी लिख करके दिया हुआ है। सरकार अगर अभी इन बातों को लागू करती है तो हम सरकार के साथ चलेंगे। अगर सरकार इन लागू को, हमारी मांगों को अपने इसमें नहीं मानती है तो हमारे लिए ऑप्शन खुले हैं।